हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है the fire Study channel पर। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे कि UPSSSC Pet ने जो आपका रिजल्ट जारी किया है, ठीक है, रिजल्ट में कुछ गड़बड़ियां देखने को मिल रही हैं। कुछ बच्चे जो है मैसेज कर रहे हैं, बार बार फ़ोन भी कर रहे हैं। तो मैंने कई के मार्कशीट देखे और दो तीन लड़कों के ओएमआर भी मैंने खुद से मिलाए हैं और मुझे जो है रॉ मार्क्स में कमी आई है, ठीक है। उसमें क्या क्या गड़बड़ी है, परसेंटाइल से लेकर रॉ मार्क्स कैसे कम हुई हैं, सारी जो है बातें इस वीडियो में हम लोग प्रूफ के साथ बात करेंगे। आप सभी को पता होगा कि the fire Study channel जो है ऑथेंटिक बात करता है, ठीक है। वीडियो भले ही दस दिन पंद्रह दिन बाद आती है, लेकिन जो भी कोई सोर्स अच्छे से जानकारी मिलती है तभी इस पर बताया जाता है, ठीक है। और लेखपाल वालों के लिए भी सावधान होने वाली बात है, इसको भी मैं बताऊंगा किस प्रकार से आपको सावधानी बरतनी है अगले रिजल्ट के लिए, ठीक है। सभी को इसको वीडियो अच्छे से देखना होगा। देखिए क्या हुआ है कि इस बार जो पेट का रिजल्ट आया है पच्चीस लाख तेईस हज़ार लोगों के जो है रिजल्ट आए हैं आयोग द्वारा, और इसमें जो गड़बड़ियां देखने को मिल रही हैं कि रॉ मार्क्स जो है बच्चों के कम हो गए हैं, ठीक है। चलिए पहले हम देख लेते हैं कि रॉ मार्क्स कैसे घटे हैं। मैं इसको आपको दिखाता हूं। देखिए फेसबुक पे एक बच्चे ने, विपिन गिरी नाम का एक बच्चा है, ठीक है, उसने डाला है कि आंसर की से पांच मार्क्स कम हो गए raw score, ठीक है, रोने वाला सिंबल भी भेजा भाई ने। अब इनका देख लो मार्क्स, इनके बहत्तर दशमलव पाँच नंबर हैं, लेकिन नॉर्मलाइज स्कोर इनका छिहत्तर दशमलव तीन पाँच पाँच है और इनके परसेंटाइल बढ़ रहे हैं अट्ठानवे दशमलव आठ आठ दो दो पाँच दो एक, ठीक। लेकिन अभी इसी सेम नंबर पे हम जब आगे देखेंगे परसेंटाइल तो है इसी सेम नंबर पे छिहत्तर दशमलव तीन पाँच पाँच पे इससे ज़्यादा परसेंटाइल होगा, ठीक है। लेकिन किसी पचहत्तर वाले लड़के के इससे ज़्यादा परसेंटाइल होंगे। तो ये सब जो है खेल हुआ इस बार रिजल्ट में। चलिए हम आपको दिखाते हैं एक एक करके। देखिए इनके तो रॉ मार्क्स घटे हैं, ठीक है। मैंने बहुत सारे, मतलब मैं चार से पाँच ओ एम आर मिला चुका हूँ जिन बच्चों की गड़बड़ी थी। टेलीग्राम पे बहुत सारे ग्रुप भी हैं तो वहाँ भी लोग शिकायत कर रहे हैं इसकी। और ये तो सही बात है कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ी हुई है, raw score जो है बच्चों के कम हुए हैं। अब देखिए दूसरा एक रिजल्ट है, देखिए इनमें अठहत्तर दशमलव दो पाँच इनके, ठीक है, वास्तविक स्कोर थे, लेकिन नॉर्मलाइज होने के बाद इनके नंबर घट गए, अब हो गए हैं छिहत्तर दशमलव तीन पाँच पाँच। अभी हमने ऊपर भी देखा था कि छिहत्तर दशमलव तीन पाँच पाँच पे, देखिए मैं आपको ऊपर दिखाता हूँ, छिहत्तर दशमलव तीन पाँच पाँच पे देखिए सेम नंबर छिहत्तर दशमलव तीन पाँच पाँच और नॉर्मलाइज स्कोर अट्ठानवे दशमलव आठ आठ। अब यहाँ देखिए सेम नंबर नॉर्मलाइज स्कोर छिहत्तर दशमलव तीन पाँच पाँच और नॉर्मली नॉर्मलाइज स्कोर आपका अट्ठानवे दशमलव नौ जीरो, मतलब यहाँ अट्ठासी है, यहाँ नब्बे है। तो आप यहाँ एक फ़र्क देख लीजिए, ठीक है, परसेंटाइल में गड़बड़ी हुई है, ये सब साक्ष्य आप देखिए। और दूसरा मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए यहाँ छिहत्तर दशमलव तीन पाँच पाँच नॉर्मलाइज स्कोर है। अब यहाँ देखिए कि पचहत्तर दशमलव पाँच एक छः ये नॉर्मलाइज स्कोर है, ठीक है। लेकिन जिसके, जिस बच्चे के ज़्यादा नंबर बन रहे हैं उसके परसेंटाइल कम है, वहीं जिस बच्चे के कम नंबर है, पचहत्तर दशमलव पाँच नंबर ही है, उसके परसेंटाइल देखिए अट्ठानवे दशमलव नौ दो, अट्ठानवे दशमलव नौ दो, मतलब इस परसेंटाइल से भी ज़्यादा है, लेकिन नंबर इनके जो है कम है, नंबर इनके कम है, लगभग पॉइंटों में पॉइंट सात या पॉइंट आठ के आसपास जो है नंबर इनके कम बन रहे हैं, लेकिन इनके परसेंटाइल जो है ज़्यादा है। तो जब भी कोई वैकेंसी आएगी, शॉर्ट लिस्टिंग वगैरह होगा, तो इस बच्चे का जो है इसमें नुकसान हो जाएगा और इस बच्चे का फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है। तो किसी का फ़ायदा नुकसान वाली बात नहीं है। अगर धांधली मतलब इसमें जो गड़बड़ी हुई है, कोई मिस्टेक हुआ है आयोग द्वारा वो हमारे स्कैनिंग को लेके, ठीक है, क्योंकि रॉ मार्क्स किसी के जैसे मान लीजिए पचहत्तर बन रहे हैं ओ एम आर से मिलाने के बाद, रिवाइज्ड आंसर की जो आई थी उस ओ एम आर उससे मिलाने के बाद, लेकिन आयोग ने क्या किया है कि बहत्तर नंबर उसके कर दिए, नॉर्मलाइज करके उसको सत्तर कर दिए हैं, ठीक है, या फिर बहत्तर थे तो उसको नॉर्मलाइज करके चौहत्तर कर दिया, तब भी तो उसके रॉ मार्क्स कम ही है भाई, ठीक है। तो इस प्रकार से भले ही इसे रिजल्ट पेट रिजल्ट से कुछ होना नहीं है, लेकिन आपको आगे चल के जैसे पिछली बार 2021 में पेट हुआ था, उसमें सिर्फ लेखपाल वाली भर्ती जो है एक, एक एग्जाम हुआ था लेखपाल का, ठीक है, उसके बाद कोई भी भर्ती UPSSSC pet 2021 से नहीं हुआ है, सब एक झुंझुना थमा दिया गया था लेखपाल आठ हज़ार पचासी पद निकाल के, और उसका भी रिजल्ट अभी पेंडिंग में है, उसका रिजल्ट अभी आया नहीं है। तो सावधानी वाली लेखपाल जो, लेखपाल का जो पेपर दिए हैं दो लाख बारह हज़ार अभ्यर्थी जो है, ठीक है, जिनके भी मार्क्स अब मान लीजिए अठहत्तर बन रहे होंगे ओ एम आर से मिलाने के बाद रॉ मार्क्स, ठीक है, उसमें तो सिंगल पेपर हुआ था, नॉर्मलाइजेशन होने की कोई बात नहीं है, लेकिन मान लीजिए आपके वहां भी मार्क्स अगर ओ एम आर से मिलाने के बाद अठहत्तर बन रहे थे, फाइनल में आपके सतहत्तर ही बन रहे हैं यू आर से, तब भी तो आप फंस जाएंगे। फिर हो सकता है कट ऑफ से आप बाहर हो जाएं। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि ये कट ऑफ सतहत्तर अठहत्तर कितना जाएगा, लेकिन मैं एक अनुमान बता रहा हूं कि जैसे जिस प्रकार से जो मिस्टेक ओ एम आर स्कैनिंग में हुई है पेट 2022 के रिजल्ट में, वैसे मे बी पॉसिबिलिटी अगर हो सकती है कि अगर लड़के कोई विरोध नहीं करेंगे, कोई ऑब्जेक्शन नहीं करेंगे अपने रिजल्ट को लेकर, तो हो सकता है कि वहाँ भी जो है लेखपाल वाले रिजल्ट में भी ओ एम आर स्कैनिंग में कोई गड़बड़ी हो जाए। मान लीजिए जिसके उन्यासी हो रहे हैं उसके हो सकता है छिहत्तर ही हो जाए, दो तीन नंबर का गड़बड़ी हो जाए ओ एम आर स्कैनिंग को लेके, ठीक है। तो इस बात को आप लोग सीरियसली लीजिए, ये मत लीजिए कि अभी लेखपाल का मुद्दा चल रहा है, पेट का नहीं है तो पेट का ये क्यों बना रहे हैं। भाई देखिए सभी बच्चों के साथ, ठीक है, जस्टिस होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मान लो किसी के तिरासी आए हैं, अभी बहुत से लड़के कल टेलीग्राम पे बात हो रही थी तो उनके तिरासी नंबर थे, लेकिन रॉ स्कोर उनके तिरासी बन रहे थे उससे, लेकिन यहाँ क्या हुआ है ओ एम आर में इनके जो है नंबर घटा दिए गए हैं, उन्यासी हो गए हैं, ठीक है, इक्यासी हो गए हैं। इस प्रकार से बहुत सारे लड़के ग्रुप भी बन गया है, उसमें तो सौ लड़के तुरंत ही मतलब बोल रहे थे कि हाँ हमारा मिस्टेक हुआ भाई, प्रूफ है, ओ एम आर भेज रहे थे खटाखट वो लोग। तो इतना टाइम किसी के पास नहीं है कि ओ एम आर सभी का चेक किया जाए, लेकिन कि इसमें जो है मेरे हिसाब से कुछ गड़बड़ी हुई है ओ एम आर में, और अगर आपके भी साथ ऐसा हुआ है तो आप लोग कमेंट करके बताइए कि क्या आपके भी रॉ स्कोर कम हुए हैं ये, ठीक है, या फिर क्या क्या दिक्कतें आपके साथ पेट रिजल्ट को लेकर आई हैं, ठीक है, ताकि उसके बाद जो है सभी लोग एकजुट होकर इस पर जो है काम किया जाए। क्योंकि कुछ बड़े बड़े चैनल हैं वो तो अभी कोर्स बेचने पे चालू हो गए हैं, वो पेट का कटाप बताना चालू कर दिए हैं कि पैंसठ नंबर जाएगा, ठीक है, पचास नंबर जाएगा, कम से कम कटाप बता रहे हैं ताकि आप लोग उनका कोर्स खरीदिए और जो है कोचिंग में लग जाइए। लेकिन फंसना कुछ भी नहीं है, लेखपाल वालों ने सब देख लिया है, ठीक है, उनका पर्दाफाश हो गया है, उनका नंगा नाच जो होना था लेखपाल एग्जाम में सबने देख लिया, ग्रामीण परिवेश में किसने कितना फंसाया था, ठीक है। तो इसलिए आपसे अनुरोध है कि अगर आपके रिजल्ट को लेकर ऐसी कोई गड़बड़ी हुई है, रॉ मार्क्स कम हुए हैं, तो आप सभी लोग एकजुट हो जाइए, आयोग के पास जाइए अपने ओएमआर को लेकर, और सचिव साहब जो है सुबह नौ पैंतालीस से लेकर दस बजे तक एक आम मीटिंग में लोगों की बात सुनते हैं। आप लोग साढ़े नौ बजे लखनऊ पिकअप भवन पहुंच जाइए, सच वहाँ जो है यूपी ट्रिपल एस सी के आयोग में, और जो है पंद्रह मिनट सचिव जी से अपनी बात रख सकते हैं। जिस भी बच्चों की जो है गड़बड़ी है वो लखनऊ जाए, अपने ओएमआर साथ में ले जाए, एप्लीकेशन लिख के जाए, सचिव जी से मिले, बताए ऐसी ऐसी जो है हमारे स्कोर कम हुए हैं, ठीक है, ताकि इस पे जो है कार्रवाई अभी से चालू हो जाए, अन्यथा जो है लेखपाल वाले अभ्यर्थी बहुत परेशान हो जाएंगे अगर उनके साथ ऐसा होता है, ठीक है। इस बात को आप लोग सीरियसली लीजिए, हल्के मत लीजिए। पेट का जो है, पेट का झुंझुना से कुछ नहीं होता है, बात सही है, लेकिन जो है आपको सावधानी बरतनी चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि आपको बाद में रोना पड़े। जैसे अभी बच्चा कह रहा है मेरे पाँच मार्क्स कम हो गए, रोने वाला भेज रहा है, तो आपके अगर एक मार्क्स भी लेखपाल में मेन एग्जाम होता है, अगर उसमें आपका एक भी नंबर कम हो गया तो आपको नौकरी से हाथ धोना पड़ जाएगा। इसलिए अभी से सतर्क हो जाइए, सावधान हो जाइए। अगर ठीक है, सभी बच्चों का साथ दीजिए पेट में जिनके साथ भी गड़बड़ियाँ हुई हैं, ठीक है। बाकी आप लोग जो है कमेंट करके बता सकते हैं कि आपके नंबर कितने हैं, ठीक है, या फिर आपके साथ क्या दिक्कत आई है पेट रिजल्ट को लेकर। और जिन लोगों ने अभी रिजल्ट नहीं देखा है वो लोग देख लें, साइट अच्छे से चलने लगी है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए, ठीक है, ताकि और भी यूट्यूबर्स जो बड़े बड़े हैं वो लोग भी साथ आएँ, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल द फाइव को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी आगे की अपडेट हम आपको इसी चैनल पे बताएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।